हेलो दोस्तों, एक्सेल Power BI tutorial के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि कैसे हम अपने लोकल डेस्कटॉप पे, लोकल सिस्टम पे कैसे हम लोग Power BI को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए इसे करके देखते हैं। तो इसके लिए मैंने अपना ये क्रोम ब्राउज़र ओपन किया है और यहाँ पे जाके हम टाइप करेंगे Power BI डाउनलोड। एक बार Power BI डाउनलोड करके मैं यहाँ पे एंटर बटन प्रेस करूँगा तो आपके पास ये सारा लिंक ओपन होगा। इसमें से पहला लिंक जो आपको दिख रहा है वो है power B I Microsoft dot com और यहाँ से आप Power BI का अपना डेस्कटॉप का वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं इस लिंक पे क्लिक कर रहा हूँ। इस लिंक पे क्लिक करने के बाद ये Microsoft Power BI का ऑफिशियली पेज ओपन होगा। यहाँ से ही हम लोग डाउनलोड करेंगे Power BI. ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा ये प्रोडक्ट का ऑप्शन, इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद पहला जो ऑप्शन आ रहा है Power BI desktop, उस पर क्लिक करेंगे। ये पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको दिखेगा डाउनलोड फ्री एक ऑप्शन है और दूसरा ऑप्शन है सी डाउनलोड और लैंग्वेजेस, यानी कि अपने पास यहाँ पे मोर लैंग्वेज है। तो मैं इस पर क्लिक करके लैंग्वेज को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। ऐसे बाय डिफॉल्ट ये इंग्लिश में ही डाउनलोड होता है। मैं यहाँ पे जाकर मैं क्लिक करके देख रहा हूँ कि क्या क्या अदर लैंग्वेज अवेलेबल है। तो आप देख सकते हैं कि न्यू पेज ओपन हुआ है। अगर मैं नीचे की तरफ में जाऊँ तो यहाँ पे आपको दिखेगा सिलेक्ट लैंग्वेज, यानी कि अभी बाय डिफॉल्ट इंग्लिश सिलेक्ट है। मैं नीचे जाकर देख रहा हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पे मल्टीपल लैंग्वेज है, आप यानी कि हिंदी में भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं इसे इंग्लिश में ही करके मैं इसे डाउनलोड पे क्लिक करूँगा। डाउनलोड करने से पहले मैं आपको दिखा दूँ कि इसके लिए सिस्टम का क्या रिक्वायरमेंट होता है। तो इस सिस्टम का बेसिक रिक्वायरमेंट है ये विंडोज़ टेन होना चाहिए या विंडोज़ ट्वेल्व होना चाहिए, विंडोज़ एट पे भी काम करेगा। और दूसरा है कि इसके लिए क्या होना चाहिए, या आपका जो डेस्कटॉप है या फिर आपका जो लैपटॉप है वो थर्टी बीट टू होना चाहिए या फिर 64 बिट होने से भी चलेगा। आपको कैसे पता चलेगा कि आपका सिस्टम 32 है या 64 है? तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा रन पे। रन पे जाने के बाद यहाँ पे आप सर्च करेंगे सिस्टम। सिस्टम इंफॉर्मेशन पे आप जब क्लिक करेंगे यहाँ पे तो सिस्टम इंफॉर्मेशन का न्यू पॉपअप बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे आपको दिखेगा ये सिस्टम टाइप 64 बिट या फिर आपको हो सकता है 32 बिट है, तो आपको वो आपको यहाँ पे दिखेगा। तो आप अपने हिसाब से उसे डाउनलोड करेंगे। तो मेरे यहाँ सिस्टम, जो मेरा सिस्टम है वो 64 बिट का है, तो मैं 64 बिट वाला डाउनलोड करूँगा। तो मैं यहाँ पे जाकर इंग्लिश को सिलेक्ट करके मैंने डाउनलोड पे क्लिक किया। अभी यहाँ पे आपसे पूछ रहा है कि ये 64 बिट डाउनलोड करना है या फिर आपका 32 बिट। तो मैं क्या कर रहा हूँ, मैं 64 बिट पे क्लिक कर रहा हूँ। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे आ रहा है ये 362 MB का है करके मैं यहाँ पे इसको डाउनलोड कर रहा हूँ। मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूँ। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये एक पेज ओपन हुआ है और आप देख सकते हैं कि ये नीचे में यहाँ डाउनलोड शुरू हो गया है। ये टोटल अभी है 363 MB, तो इसमें कुछ टाइम लगेगा। तो तब तक के लिए मैं वीडियो को पॉज कर रहा हूँ। एक बार जैसे ही डाउनलोड ओपन हो जाता है तो मैं आपको फिर से ये वीडियो दिखाना। अभी देख सकते हैं 100 MB के आसपास में डाउनलोड हुआ है वाला।
तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पे ये डाउनलोड होने वाला ही है। ये 347 हो गया है, यानी कि ये पूरा से ये डाउनलोड हो गया। ये डाउनलोड होने में अप्रॉक्स वन मिनट के आसपास में लगा है और ये अब फुल्ली डाउनलोड हो गया है। अब इसे हम क्या करेंगे, इस पर डबल क्लिक करेंगे और डबल क्लिक करेंगे तो ये इंस्टॉलेशन का जो प्रोसेस है वो चालू हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ कन्फर्म हो गया कि ये डाउनलोड हो गया है। मैं इसको डबल क्लिक कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हैं Power BI desktop का जो सेटअप प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। यहाँ से हमें जाकर यहाँ पे उसका लैंग्वेज चेक करना है। तो मेरा वो इंग्लिश था तो मैं यहाँ से जाकर इंग्लिश को सिलेक्ट कर ले रहा हूँ। करके मैं यहाँ पे जो नेक्स्ट बटन है मैं उसको प्रेस कर रहा हूँ। तो देख सकते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद यहाँ से मैं नेक्स्ट बटन पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे जो आ रहा है आपका लाइसेंस का टर्म एंड कंडीशन, उस पर क्लिक करना है एक्सेप्ट पे। एक्सेप्ट पे क्लिक करने के बाद नेक्स्ट बटन को प्रेस करना है। तो फिर ये डेस्टिनेशन फोल्डर का ऑप्शन आया है जहाँ से हम चेंज कर सकते हैं कहाँ पे ये इंस्टॉल करना है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये ले रहा है सी ड्राइव के प्रोग्राम फाइल में, लेकिन मेरा सी ड्राइव थोड़ा फुल है तो मैं चाह रहा हूँ कि मैं इसे डी ड्राइव में करूँ। तो मैं इसे चेंज करके यहाँ से मैं जा रहा हूँ अपने डी ड्राइव में। तो मैंने डी ड्राइव पे क्लिक किया और यहाँ पे मेरे पास एक ऑप्शन आ रहा है इंस्टॉल सॉफ्टवेयर, मैं उस पर क्लिक कर रहा हूँ। मैं चाह रहा हूँ कि इसमें इंस्टॉल्ड हो करके मैं इसे ओके कर दे रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे वो पाथ चेंज हो चुका है। उसके बाद मैं कर रहा हूँ नेक्स्ट पे क्लिक। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये फाइनली यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है जहाँ पे ये बोल रहा है कि आप इसे क्रिएट करना चाह रहे हैं डेस्कटॉप शॉर्टकट। बाय डिफ़ॉल्ट ये सिलेक्टेड है और यहाँ पे तीन ऑप्शन है, उसमें से मैं इंस्टॉल पे जाके क्लिक कर रहा हूँ फाइनली इंस्टॉल के लिए। तो ये इंस्टॉलेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है। अब देख सकते हैं इंस्टॉल हो गया, काफ़ी स्पीड में ही इंस्टॉल हो रहा है। तो आप देख सकते हैं फाइनली ये इंस्टॉल हो चुका है और यहाँ पे मेरे पास एक ऑप्शन आ रहा है कि डायरेक्ट मैं इस Power BI को यहाँ से लॉन्च कर सकता हूँ या नहीं। तो अगर मैं फिनिश कर दूँ तो यहाँ से वो Power BI ओपन हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन ये मेरे डेस्कटॉप पे शॉर्टकट क्रिएट हो चुका है, तो यहाँ से भी हम कर सकते हैं इसे ओपन, या फिर मैं डायरेक्ट यहाँ से फिनिश करूँ तो Power BI का जो ये है अपना एप्लीकेशन ये जाकर यहाँ पे अभी लॉन्च होगा यानी कि ओपन होगा। तो मैं फिनिश पे क्लिक कर रहा हूँ। Power BI का ये एप्लीकेशन ओपन हो रहा है, ये आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, ये ओपन हो चुका है। यहाँ पे कुछ फर्स्ट टाइम में कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दिया है, गेट स्टार्टेड कर सकते हैं अगर इसके बारे में कुछ भी पढ़ना वढ़ना है तो। मैं इसे जाकर मैं यहाँ से कर दे रहा हूँ क्लोज। क्लोज करने के बाद मैं यहाँ से फिर से इसको क्लोज कर दे रहा हूँ और आपके पास यहाँ पे देखेंगे ये Power BI का फर्स्ट इंटरफेस यहाँ पे दिख रहा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।